हेलो दोस्तों, Sociology Classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Max Weber के बारे में। हम जब भी सोशियोलॉजी डिसिप्लिन की बात करते हैं, इसको एस्टेब्लिश करने में बहुत सारे थिंकर्स, बहुत सारे सोशियोलॉजिस्ट ने अपना योगदान दिया था। Max Weber ने भी हमारे सोशियोलॉजी डिसिप्लिन को एस्टेब्लिश करने में बहुत ही एक मेजर रोल प्ले किया था। इन्होंने बहुत सारे कॉन्सेप्ट दिए थे, बहुत सारे थ्योरीज भी इन्होंने दिए थे, जिसके वजह से ये बहुत ही फेमस थे अपने थ्योराइजिंग के वजह से। आज के क्लास में हम इनका जो भी मेजर कॉन्सेप्ट है, जो हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है, इनको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। हम पहले देख लेते हैं कि आज के क्लास में हम कौन सी टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। हम पहले देखेंगे Max Weber का Social Action के बारे में। उन्होंने Social Action कौन सी चीज़ को कहा था और Social Action के अलग-अलग टाइप्स क्या थे। फिर देखेंगे Trinitarian Model of social stratification. उन्होंने 3 मॉडल्स ऑफ सोशल स्ट्रेटिफिकेशन दिया था, जो है Class, Status और पार्टी। इसके बारे में भी हम देखेंगे डिटेल में। फिर देखेंगे अथॉरिटी और उसका डिफरेंट टाइप्स, Ideal Types के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। उन्होंने Max Weber ने Ideal Types को डिटेल में स्टडी किया था। उनका ज़्यादातर जो थ्योरीज थी वो इसी Ideal Types के ऊपर बेस्ड थी। इसको भी हम जानने की कोशिश करेंगे। फिर देखेंगे Protestant ethics and the spirit of capitalism, यानी कि जो भी प्रोटेस्टेंटिज्म और कैपिटलिज्म है इसके बीच में क्या रिलेशन है, रिलीजन के साथ हमारा कैपिटलिज्म का क्या रिलेशन है, ये सारे चीज़ें इस जगह पर हम स्टडी करेंगे। फिर देखेंगे Rationality और उसका अलग-अलग टाइप। फिर देखेंगे हम Bureaucracy के बारे में, Bureaucracy और इसका जो 6 मेजर प्रिंसिपल है, ये सारे चीज़ों के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको सोशियोलॉजी रिलेटेड सारे वीडियोस मिलेंगे। ये जो क्लासेस है ये IGNOU के साथ-साथ आप नेट, स्लेट, CUET, UPSC सारे एग्जाम्स में आपको बहुत हेल्प करेगा। ये क्लास मैंने बहुत सारे जगहों को रिसोर्सेज, बहुत सारे बुक्स स्टडी करके ये सारे मटेरियल्स तैयार किए हैं। यहाँ पर ज़्यादातर जो मटेरियल्स है वो IGNOU से लिए गए हैं, इस वजह से ये सारे मटेरियल्स आपको ऑथेंटिक मिलेंगे। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं Max Weber ने क्या-क्या इंपॉर्टेंट बुक्स लिखी थी। Max Weber के बहुत सारे बुक है, लेकिन इसमें से ये जो 5 बुक है ये हमें याद रखना होगा और इनको हमें ईयर वाइज याद रखना होगा, यानी कि इन्होंने कौन सी बुक कौन सी ईयर पे लिखा था। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो बुक है वो है the Protestant ethic and the spirit of capitalism. इसको आप लोग ज़रूर याद रखिएगा।
अब जब भी हम सोशियोलॉजी की फाउंडिंग फादर्स की बात करते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सोशियोलॉजी डिसिप्लिन में कंट्रीब्यूट किया था, लेकिन जो पांच मेजर थ्योरिस्ट है जिनके वजह से हमारा सोशियोलॉजी डिसिप्लिन बना वो है Auguste Comte, Herbert Spencer, Emile Durkheim, Karl Marx और Max Weber. यहाँ पर हमने प्रीवियस क्लासेस में ऑगस्ट कॉम्ट, इमाइल डुरखीम और कार्ल मार्क्स को डिटेल में देख स्टडी किया था। यहाँ पर हमें Max Weber को समझने के लिए भी उनका कॉन्सेप्ट थोड़ा बहुत हमें ज़रूरी होगा। जैसे कार्ल मार्क्स से कॉन्सेप्ट से ही हमारा Max Weber का ज़्यादातर कॉन्सेप्ट आया है और इमाइल डुरखीम का जो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस का जो कॉन्सेप्ट है इससे भी हम Max Weber को जुड़ सकते हैं। इस वजह से Max Weber को समझने के लिए हमें बाकी थिंकर्स को भी जानना ज़रूरी है। अब देखते हैं Max Weber ने किस तरीके का कंट्रीब्यूशन किया है हमारे सोशियोलॉजी में। अगर हम Max Weber की बात करें तो उनका जन्म 1864 और डेथ 1920 में हुआ था। ये जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड को आप लोग ज़रा दिमाग में रखना। जब भी हम किसी थिंकर को स्टडी करते हैं, उन्होंने किस टाइम पीरियड पे अपना काम किया था उसको भी हमें याद रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि उसी टाइम पीरियड पे किस तरीके का सोशल एनार्की चल रहा था, सोसाइटी में किस तरीके का बदलाव हो रहा था, वो भी हमें जानना होता है। यहाँ पर Max Weber जो थे वो कार्ल मार्क्स से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। Max Weber ने अपना जो भी ज़्यादातर जो आइडियाज़ है या फिर थ्योरीज है उन्होंने मार्क्स को काउंटर पॉइंट पर रखते हुए ही बनाया है, यानी कि कार्ल मार्क्स को ऑपोजिट में रखते हुए ही उन्होंने अपने ज़्यादातर थ्योरीज दी है। Max Weber ने कार्ल मार्क्स के बारे में एक बहुत ही एक बात की थी, इंपॉर्टेंट बात की थी। उन्होंने कहा था कि Marx was a monocausal thinker, यानी कि कार्ल मार्क्स ने जो भी थ्योरीज दी है उनका एक ही मेन रीज़न बताया था। उन्होंने कहा था कि इकोनॉमी ही हमारा सारी चीज़ों का रीज़न है, लेकिन Max Weber इस चीज़ को ओपोज करते हुए उन्होंने कहा था कि नहीं, हमारा कोई भी सोशल प्रोसेस हो, कोई भी सोशल घटना हो, ये सारी चीज़ों के बहुत सारे कॉज हो सकता है, इसलिए हम कार्ल मार्क्स को मोनोकॉजल थिंकर कहते हैं और Max Weber को कहते हैं मल्टी कॉजल थिंकर। कार्ल मार्क्स का दो इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एक है इंटरप्रिटिविज्म और दूसरा है वार्स्तिहन। इंटरप्रिटिविज्म यानी कि हम सोसाइटी में चीज़ों को समझने के लिए उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करते हैं, इंटरप्रेट करके ही हम चीज़ों को समझ सकते हैं। अलग-अलग लोगों का अलग-अलग थॉट प्रोसेस होता है, इस वजह से एक ही घटना का लोग अलग अलग मतलब निकाल सकते हैं, इसको ही इंटरप्रिटिविज्म कहा जाता है। यहाँ पर Max Weber का और एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जो है वार्स्तिहन। इसका मीनिंग है इंटरप्रिटिव अंडरस्टैंडिंग, ये भी हमें याद रखना होगा। फिर जब भी हम Max Weber की बात करते हैं, उन्होंने डुरखेम के जो कलेक्टिव कॉन्शियसनेस है उसके ऊपर उन्होंने काम किया था। डुरखेम ने ज़्यादा जो थ्योरीज है उन्होंने सोसाइटी को देखते हुए बनाया था, यानी कि उन्होंने सोसाइटी को एज ए होल समझने की कोशिश की थी। लेकिन Max Weber ने इसके ऑपोजिट में जाके उन्होंने चीज़ों को इंडिविजुअली समझने की कोशिश की थी। Max Weber ने इंडिविजुअल एक्शन के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया था। उन्होंने कलेक्टिवली लोग किस तरीके का काम करते हैं उसके साथ साथ इंडिविजुअली लोग क्यों एक्शन करते हैं, कोई भी इंसान किस तरीके का सिचुएशन में किस तरीके का स्टेप लेगा, इसके बारे में भी उन्होंने स्टडी की थी। अब आते हैं हम उनका थ्योरीज में। उनके थ्योरीज में सबसे इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है वो है Social Action का थ्योरी। Social Action, इस पार्ट में हम सोशियोलॉजी क्या है ये इसका डेफिनेशन पढ़ेंगे, फिर देखेंगे Social Action के बारे में और उसका अलग अलग टाइप। कार्ल मार्क्स ने सॉरी Max Weber ने सोशियोलॉजी को किस तरीके से डिफाइन किया है। Max Weber ने कहा था sociology as a science which attempts the interpretive understanding of social action in order thereby to arrive at a causal explanation of its courses and effects. यानी कि जो भी Social Action है, हम सोशियोलॉजी एक ऐसा साइंस है जो हमारे Social Action को समझता है, इसको इंटरप्रीट करता है और इसको अंडरस्टैंड भी करता है और इसका कॉज और इफेक्ट के बारे में भी हमें बताता है। यही हमारा सोशियोलॉजी सब्जेक्ट है Max Weber के हिसाब से। Max Weber ने यहाँ पर Social Action की बात की थी। ये जो Social Action है यही है हमारा स्टडी का मेन पर्पस इस पॉइंट पे। यहाँ पर Max Weber ने कहा था कि action is social in so far as its subjective meaning takes account of the behaviour of others and is thereby oriented in its course. यानी कि एक्शन, कोई भी एक्शन सोशल तभी होगा जब ये किसी भी एक बिहेवियर को बात करे और ये किसी भी एक इंसान की तरफ ओरिएंटेड हो। इसको और भी थोड़ा अच्छी तरीके से हमें समझने के लिए इस चीज़ को समझना होगा कि हम जब भी कोई एक्शन करते हैं ये सोशल तभी होता है जब ये किसी एक दूसरे एक्टर को इन्फ्लुएंस करे, या ये फिजिकली भी हो सकता है, ये मेंटली भी हो सकता है। जैसे अगर हम दौड़े, जग, अगर हम किसी जगह पर दौड़ने लगे, दौड़ना स्टार्ट करें, तब ये कोई Social Action नहीं होगा। अगर हम किसी कंपटीशन पे दौड़े तब ये हमारा होगा Social Action. इसका कोई पर्पस होगा, इसका फिजिकल या फिर मेंटल कोई प्रेजेंस होगा। इस तरीके से हमारा एक्शन तभी सोशल बनता है जहाँ अगर इसका कोई मीनिंग हो, इसका कोई मीनिंग अटैच हो और ये किसी भी एक ओरिएंटेशन के तर-, तरफ ओरिएंटेड हो। अब देखते हैं four types of social action. Max Weber ने चार तरीके का Social Action की बात की है। ट्रेडिशनल, एफेक्टिव, वर्थ रैशनल या फिर वैल्यू रैशनल और जैक रैशनल। इसको हमें याद रखने के लिए ये जो टाउज वर्ड है इसको रिमेंबर करना होगा। यहाँ पर ट्रेडिशनल एक्शन क्या है? ट्रेडिशनल यानी कि हमें ट्रेडिशनली जो हमारे बिलीफ सिस्टम है, थॉट प्रोसेस है, इसके द्वारा अगर हम कोई काम करें इसको कहा जाएगा ट्रेडिशनल एक्शन। जैसे हम अगर कास्ट में जब भी हम शादी करने की बात करते हैं तब हमें कास्ट याद आता है, कास्ट से ही हम लोगों को ढूंढते हैं कि कौन सी कास्ट से कौन सी कास्ट की शादी होगी। ये हमारा ट्रेडिशनल एक्शन हो गया। फिर होगा हमारा इफेक्टिव एक्शन। इफेक्टिव एक्शन, जो भी एक्शन हमारा इमोशन के साथ जुड़ा हुआ है वो हो जाएगा इफेक्टिव एक्शन। फिर है हमारा वर्थ रैशनल या फिर वैल्यू, वैल्यू रैशनल। यहाँ पर हमें ध्यान रखना होगा कि जब भी हम एक्शन करते हैं हर बार ऐसा नहीं है कि इसका कोई पर्पस हो, इसका कोई डायरेक्टली मोटिव हो। यहाँ पर वैल्यू रैशनल एक्शन में हमारा जो मीन्स है वो रैशनल होते हैं, लेकिन जो हमारा एंड्स है वो वैल्यू ड्रिवन होता है। जैसे अगर हम कोई चैरिटी करें या फिर कोई भी डूबता हुआ इंसान को बचाए, अगर हम कोई डूबता हुआ इंसान को बचाएंगे तो ये हमारा मीन्स रैशनल होगा कि हम उस इंसान को बचाने के लिए कूदे हैं। लेकिन ये जो एंड है, मतलब इसका जो कॉन्सिक्वेंसेस है, ये हमारे विलो के द्वारा ही आगे बढ़ता है, यानी कि हमें उस इंसान को बचाना है, ये हमारा एक वैल्यू होता है। ये जैसे कि हमारा चैरिटी, चैरिटी करना, यानी कि लोगों को दान देना, ये हमारा वैल्यू से जुड़ा हुआ होता है। लेकिन इसका मीन्स जो है ये रैशनल, यानी कि हम इसे हमारा थॉट प्रोसेस से जु-, जुड़ते हैं। फिर होता है हमारा जैक रैशनल या फिर रैशनल लीगल। यहाँ पर हमारा जो मीन्स और एंड्स जो है दोनों ही यहाँ पर रैशनल है। जैसे हमारा prepare, preparing hard for exam, जब भी हम एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो मीन्स है, जो कारण है, वो भी हमारा रैशनल ही कारण है और जो एंड है वो भी हमारा रैशनल है, यानी कि हम यहाँ पर हमारे अपने खुद के लिए ही ये सारे काम करते हैं।
अब देखते हैं three component theory of stratification यानी कि Trinitarian Model. इस मॉडल ने Max Weber ने सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का तीन रीजन की बात की थी, यानी कि तीन ऐसे कंपोनेंट है जिसके वजह से हमें हम सोशल स्ट्रेटिफिकेशन करते हैं। पहला है Class, फिर Status और तीसरा है पार्टी। यहाँ पर बहुत बार ऐसा होता है कि अलग-अलग बुक में हमें अलग-अलग चीज़ें लिखी हुई मिलती है, जैसे Class, Status और पावर, लेकिन वो अलग तरीका का कॉन्सेप्ट है और ये जो Trinitarian Model है ये एग्जैक्टली Class, Status और पार्टी ही है। यहाँ पर Class यानी कि अलग-अलग तरीके का जो क्लास डिवीजन होता है हमारा सोसाइटी में, उसके बारे में बात किया जाता है। फिर Status यानी कि सोशल पावर की बात की जाती है और पार्टी यानी कि पॉलिटिकल पावर की बात की जाती है। यहाँ पर पहले हम देखते हैं Class के बारे में। Max Weber ने Class को किस तरीके से डिफाइन किया था। उन्होंने कहा था class are groups of people who are distinguished from each other through their ownership और control of production and who share similar life chances. यानी कि यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात है वो है लाइफ चांसेस। Max Weber ने Class को लाइफ चांसेस के हिसाब से डिस्टिंग्विश किया था, यानी कि जो भी लोग हैं वो अपने मार्केट प्लेस पे अपना जो लाइफ चांस होते हैं उसके बेसिस पे उन्होंने Class को डिवाइड किया था। उन्होंने चार तरीके का Class की डिवीजन किया था। जब हम कार्ल मार्क्स की बात करते हैं तो उन्होंने दो तरीके का Class की बात की थी, एक था बोर्जुआ और दूसरा था प्रोलेटेरिएट। लेकिन Max Weber ने कहा था चार तरीके का Class की बात। उन्होंने कहा उनका जो चार तरीके का Class है वो है proprietor class, non proprietor class, petty bourgeois and manual labour class. यहाँ पर जो प्रोपर्टिएट Class है ये है सबसे ऊपर। ये Class वो लोग हैं जो ओनरशिप ओन करते हैं फैक्ट्रीज को, यानी कि जो बहुत ही रिच है, कैपिटलिस्ट जो लोग हैं वो है ये प्रोप्राइटेड Class. फिर होते हैं नॉन प्रोपर्टिएट Class. ये यहाँ पर मेनली व्हाइट कॉलर वर्कर्स की बात की जा रही है जो मेनली फैक्ट्रीज में मैनेजर की पोस्ट पे होते हैं। यहाँ पर उनके पास फैक्ट्रीज तो नहीं होती है, लेकिन इनके पास पैसा होता है और इनके पास स्किल्स होते हैं जिसके वजह से वो लोग लोगों को कंट्रोल कर सके। फिर होता है पेटी बोर्जुआ। पेटी बोर्जुआ वो लोग होते हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं। सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि कुछ वर्कर्स जो अपने शॉप्स चलाते हैं या फिर जो भी लोग डॉक्टर्स, इंजीनियर्स होते हैं वो भी पेटी बोर्जुआ में ही आते हैं। फिर होते हैं हमारा मैनुअल लेबरर जो अपना लेबर सेल करके डेली के बेसिस पे पैसे कमाते हैं।
यहाँ पर Max Weber ने Status को किस तरीके से डिफाइन किया था? उन्होंने कहा था कि Status जो है, status is a position in society determined by social estimation of honour, यानी कि ऑनर के बेसिस पे लोगों के पास किस पोजीशन है उसको कहा जाता है Status. Status, लोगों का Status उसका लाइफ स्टाइल को डिफाइन करता है। वो अपने सोशल इंटरकोर्स में किस तरीके का रेस्ट्रिक्शन लेगा या फिर किस तरीके का काम करेगा वो उसका Status ही डिसाइड करता है। और तीसरा जो कॉन्सेप्ट है वो है पावर। पावर एक ऐसा कैपेसिटी है जो इंसान अपने मर्जी से दूसरे के ऊपर काम करा सके, यानी कि वो अपने मर्जी के हिसाब से दूसरों से काम करवा सके, ये होता है पावर। और ये जो पावर है जब इंस्टीट्यूल इंस्टीट्यूशनलाइज्ड हो जाता है उसको कहा जाता है अथॉरिटी। यानी कि अथॉरिटी जो है वो है लेजिटिमेट पावर। लेजिटिमेट पावर को ही अथॉरिटी कहा जाता है। यहाँ पर Max Weber ने तीन तरीके का अथॉरिटी की बात की थी। एक है traditional authority, charismatic authority and rational legal authority. Traditional authority यानी कि जो ट्रेडिशनली जो अथॉरिटी पाया जाता है, यानी कि किंग से किंग, किंग का जो राजा का जो बच्चा होगा या फिर सन होगा वो ही होगा राजा, इसको कहा जाता है ट्रेडिशनल अथॉरिटी। यानी कि ट्रेडिशन बाय ट्रेडिशन वो पास ऑन होता जाएगा दूसरे की तरफ। फिर आता है हमारा करिज्मेटिक अथॉरिटी, यानी कि किसी के पास एक किस कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इस तरीके का पावर होना जो लीडरशिप जनरेट करे, जैसे हिटलर, वो एक करिज्मेटिक अथॉरिटी का एग्जाम्पल है। फिर होता है हमारा रैशनल लीगल अथॉरिटी। ये जो अथॉरिटी है ये आजकल हम मॉडर्न डेज में देखते हैं, यानी कि यहाँ पर लीगली लोगों को पावर दिया जाता है। यहाँ पर जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं, वोट्स के द्वारा लोग अपना नेता चुनते हैं, वो होता है रैशनल लीगल अथॉरिटी। यहाँ पर हमें और एक कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना होगा, वो है routinization of charisma. Routinization of charisma क्या है? जब हम करिज्मेटिक अथॉरिटी को चेंज करके ट्रेडिशनल या फिर रैशनल लीगल अथॉरिटी में कन्वर्ट कर दे, तब उसको कहा जाता है रूटीनाइजेशन ऑफ करिश्मा। जैसे अगर हम हिटलर की बात करें, उसमें करिज्मेटिक अथॉरिटी थी, यानी कि उसमें लीडरशिप की क्वालिटीज थी, लेकिन जब वो लॉ के द्वारा रैशनल लीगल अथॉरिटी बन गया, तब तब उसको कहा जाएगा रूटीनाइजेशन ऑफ करिश्मा।
अब देखते हैं Ideal Types के बारे में। Max Weber का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Ideal Type. इससे ही बहुत सारे और थ्योरीज डेवलप करते हैं Max Weber. Max Weber ने Ideal Type को स्टडी करते हुए ही अपनी थ्योरीज डेवलप की थी। ये जो Ideal Type है ये मेनली एक कॉम्पैरेटिव एनालिसिस के द्वारा चीज़ों को समझाने की बात की जा रही है। Ideal Types मेनली एक ऐसा मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट है, ऐसा हाइपोथेसिस है, ऐसे एक सोच है जिससे हम एक ऐसे कल्पना करते हैं कि हमारा चीज़ें किस तरीके से होंगी। जैसे अगर हम हमारा कोई लीडर की बात करें तो लीडर में क्या-क्या क्वालिटी होगी ये हम पहले से ही हमारे दिमाग में सोच के रखते हैं, लेकिन उसके पास वो सारे क्वालिटीज़ होंगी या फिर नहीं होंगी ये हमें मालूम नहीं होता है। इसको ही कहा जाता है मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट या फिर Ideal Type. Ideal Type एक मेजरिंग रॉड है, यानी कि हम इसके द्वारा मेजर कर सकते हैं कि हमारा ओरिजिनल चीज़ कैसा होना चाहिए था। इसको हम और सिंपल तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर हम घर बनाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर पहले हम एक स्केच तैयार करते हैं कि हमारा आइडियल घर किस तरीके से होगा, इसको कहा जाएगा हमारा Ideal Type. लेकिन जब हम घर बनाते रहते हैं तो इसमें बहुत सारे चेंजेस होती रहती है और यहाँ पर बहुत सारी ऐसे चीज़ें होती है जो हमारा एग्जैक्टली जिस तरीके से हम चाहते थे उस तरीके से नहीं हुआ है। यानी कि Ideal Type सिर्फ हमें एक आइडिया देता है किस तरीके से हम चीज़ों को डिफाइन करेंगे। यहाँ पर Max Weber ने Ideal Types को तीन तरीके का यूज़ करने की बात की थी, यानी कि Max Weber used ideal types for three things, यानी कि Ideal Types को Max Weber ने तीन तरीके से समझाने की कोशिश की थी। पहला है एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट्स, फिर पार्टिकुलर टाइप ऑफ बिहेवियर और हिस्टोरिकल फेनोमेना। एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट यानी कि जो हमारा Social Action है, अथॉरिटी है, ये भी हमारा एक तरीके का Ideal Type है। फिर होता है पार्टिकल टाइप ऑफ बिहेवियर, यानी कि हम किस तरीके से बिहेव करेंगे ये भी हमारा एक आइडियल होता है, यानी कि हम पहले से सोच के रखते हैं कि किस तरीके से हमारा बिहेवियर होगा। और फिर होता है हमारा हिस्टोरिकल फेनोमेना, यानी कि हमारा हिस्टोरिकल सिटीज़ किस तरीके से डेवलप हुई है या फिर थी, इसका भी हम एक आइडिया कल्पना कर लेते हैं। Max Weber ने Ideal Type को चार हिस्सों में बांटा था। उन्होंने चार तरीके का Ideal Type की बात की थी: historical ideal types, general sociological ideal types, action ideal types and structural ideal types.
अब देखते हैं Max Weber six world religion. Max Weber ने रिलीजियन को स्टडी करने के लिए मेनली छह तरीके का रिलीजियन को स्टडी की थी। Max Weber ने मेनली अपने जो कैपिटलिज्म है, कैपिटलिज्म किस तरीके से आया है, कैपिटलिज्म का ओरिजिन को समझने के लिए उन्होंने अलग-अलग तरीके का रिलीजियन को स्टडी करना स्टार्ट किया था। उन्होंने हर रिलीजियन को कंपेयर किया था कैपिटलिज्म के साथ और उन्होंने हर रिलीजियन में कैपिटलिज्म किस तरीके से आया उसको समझने की कोशिश की थी। उन्होंने मेनली छह तरीके का रिलीजियन को स्टडी किया था: Hinduism, Buddhism, Christianity, Confucianism, Islam and Judaism. ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम में बहुत बार आता है कि Max Weber का सिक्स वर्ल्ड रिलीजन क्या क्या है। ये इसलिए आप लोग ये जो छह रिलीजन है इसको बाय हार्ट कर लेना। यहाँ पर उन्होंने स्टडी करते हुए ये पाया था कि हर सभी रिलीजन में कैपिटलिज्म का ओरिजिन नहीं देखा जाता है। उन्होंने कैपिटलिज्म का ओरिजिन मेनली देखा था प्रोटेस्टेंटिज्म में। उसी को समराइज करते हुए उन्होंने एक बुक लिखा था जिस बुक का नाम है the Protestant ethics and the spirit of capitalism. इस बुक पे उन्होंने कैपिटलिज्म किस तरीके से आया है और इसके इसका मेन रीजन कैसे प्रोटेस्टेंटिज्म है, इसको भी उन्होंने डिफाइन किया था। Max Weber ने नोटिस किया था कि कैपिटलिज्म सिर्फ प्रोडक्शन और एक्सचेंज का एक माध्यम नहीं है, यहाँ पर सिर्फ प्रॉफिट की बात नहीं की जाती है। ये एक ऐसा एस्थेटिक एटीट्यूड है लाइफ के प्रति, यानी कि ये एक आध्यात्मिक चीज़ है जिसके द्वारा लोग सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं और इसको ही उन्होंने डिटेल में स्टडी की थी। उन्होंने प्रोटेस्टेंट एथिक्स का आइडियल टाइप को स्टडी की थी। प्रोटेस्टेंट एथिक्स का जो आइडियल टाइप है, उन्होंने जिस चीज़ को स्टडी की थी वो है केल्विनिज्म। केल्विनिज्म को मेनली दिया था जॉन केल्विन ने। यहाँ पर जो प्रोटेस्टेंट एथिक्स है उसका मेन आइडियल टाइप्स है own glory of God, doctrine of predestination, asceticism and notion of calling. यानी कि प्रोटेस्टेंट एथिक्स क्या क्या चीज़ें मानते थे, वो लोग मानते थे ये चार चीज़ों में, यानी कि ओन ग्लोरी ऑफ गॉड, वो चाहते थे जो भगवान है, भगवान अपना वर्ल्ड खुद ही क्रिएट करता है, इस वजह से हमें किसी प्रीस्ट को खुश करने की ज़रूरत नहीं है, हमें भगवान ने ही हमें बनाया है और भगवान के द्वारा ही हम चलेंगे। इस वजह से प्रीस्ट का जो इम्पोर्टेंस है वहाँ पर कम कर दिया गया है। फिर है डॉक्ट्रिन ऑफ प्रीडेस्टिनेशन, यानी कि जो भी लोग हेवन या फिर हेल पे जाएंगे ये पहले से ही चूज किया हुआ है। इस वजह से हमें सिर्फ अपना काम करते रहना है और भगवान को प्रति हमें नम्र रहना है, इसलिए यहाँ पर डॉक्ट्रिन ऑफ प्रीडेस्टिनेशन की भी बात की जाती है। फिर है एसेटिसिज्म, यहाँ पर सेल्फ डिसिप्लिन की बात की जाती है। हमें अगर गॉड तक पहुँचना है तो हमें सेल्फ डिसिप्लिन बनाए रखना होगा। फिर है नोशन ऑफ कॉलिंग, यहाँ पर कहा जाता है कि जो भी काम है हर काम सेक्रेड है और हमें अपने डिवोशन के द्वारा ही हर काम करना होगा, तभी हम गॉड को खुश कर पाएंगे और गॉड तक हम पहुंच पाएंगे। यहाँ पर Max Weber ने कुछ Ideal Types ऑफ कैपिटलिज्म की भी बात की थी। यहाँ पर कैपिटलिज्म का जो आइडियल टाइप है, जो मेन चीज़ें है वो है वेल्थ, इंडिविजुअलिज्म, प्रॉफिट और एथिक्स। यहाँ पर कैपिटलिज्म का आइडियल टाइप में वेल्थ जो है, हर कोई वेल्थ कमाना चाहता है कैपिटलिज्म में। यहाँ पर इंडिविजुअलिज्म है, यानी कि जो भी इंडिविजुअल है वो अपना काम करते रहना चाहता है और इनोवेशन की भी यहाँ पर बात की जाती है। यहाँ पर कैपिटलिज्म मेनली प्रॉफिट ओरिएंटेड है। यहाँ पर जो भी रैशनल काम होता है ये प्रॉफिट एक्युमुलेट करने के लिए ही होता है। और अगर हम कैपिटलिज्म की एथिक्स की बात करें तो यहाँ पर एथिक्स है time is money, work is worship, यानी कि हमारा जो समय है वो ही पैसा है और हमारा जो वार्शिप है वो काम है, यानी कि काम ही भगवान है। अब ये दोनों जो प्रोटेस्टेंटिज्म है और कैपिटलिज्म है, इनको कंपेयर करते हुए Max Weber ने देखा था कि ये जो Protestant ethics है यहाँ से ही हमारा कैपिटलिज्म आया था। कैपिटलिज्म का मेन ओरिजिन यहाँ से ही है। यहाँ पर उन्होंने कंपेयर किया था प्रीडेस्टिनेशन जो है वो हमारे काम करने की क्षमता और ज़्यादा बढ़ा देती है, यानी कि भगवान ने पहले से ही लेके रखी है कि कौन स्वर्ग जाएगा और कौन नरक जाएगा। इस वजह से आप लोगों को कोई टेंशन नहीं लेना चाहिए, आप लोगों को सिर्फ काम करते रहना चाहिए। फिर एसेटिसिज्म, जो एसेटिसिज्म है वो री इन्वेस्टमेंट और इंडिविजुअलिज्म के ऊपर ज़्यादा ध्यान देता है। फिर नोशन ऑफ कॉलिंग जो है वो है वर्क इज वर्शिप, यानी कि काम ही हमारा भगवान है। फिर जो ग्रेटर वेल्थ है, यहाँ पर हम पहले से ही चूज्ड है जो हम कौन स्वर्ग में जाएगा और कौन नरक में जाएगा। इस वजह से हमें काम करते रहना चाहिए और ज़्यादा पैसा कमाते रहना चाहिए। पैसे से फिर हमें पैसा कमाना चाहिए। इसी तरीके से हम भगवान तक पहुंच सकते हैं। Max Weber ने ये दोनों चीज़ों को कंपेयर करते हुए यही पाया था कि कैपिटलिज्म का मेन ओरिजिन प्रोटेस्टेंटिज्म ही है, इसके वजह से ही हमारे वर्ल्ड में कैपिटलिज्म आया।
अब देखते हैं कैपिटलिज्म और हिंदुइज्म में क्या रिलेशन है। हिंदुइज्म जो है वो है आउटर वर्ल्डली एस्थेटिसिज्म, यानी कि वो कहता है कि आप मरने के बाद आपको एक अच्छी लाइफ जीनी है, इस वजह से आपको इस दुनिया में काम करना होगा। और ये हिंदुइज्म कर्मा थ्योरी में बिलीव करता है, इस वजह से वो लोग कहते हैं कि काम करते जाओ और फल की चिंता मत करो। लेकिन अगर ऐसा होगा तो इंडिया में कभी भी कैपिटलिज्म ग्रो नहीं करेगा। Max Weber ने यही कहा है कि इंडिया में हिंदुइज्म है, इस वजह से यहाँ पर कैपिटलिज्म ग्रो नहीं हो सकता। ऐसे ही उन्होंने कहा है कि जो ज्यूज है उनके पास स्पिरिट तो था, लेकिन उनके पास मटेरियल रिसोर्सेस नहीं था। Max Weber का कहना था कि अगर कैपिटलिज्म आना है तो यहाँ पर हमें स्पिरिट भी चाहिए और मटेरियल रिसोर्सेज भी चाहिए, जो प्रोटेस्टेंट के पास थी, इस वजह से वहाँ पर कैपिटलिज्म आया था। ये जो religion Protestant ethics and the spirit of capitalism है, ये चीज़ को आप लोगों को थोड़ा अच्छी तरीके से स्टडी करना होगा। इसके रिलेटेड मैंने एक डिटेल क्लास कराई है पहले, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, आप लोग इसको देख लेना, आप लोगों को बहुत आसानी होगी। अब देखते हैं Rationality के बारे में। Max Weber ने Rationality के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि जो हमारा ट्रेडिशनल वैल्यूज़ है, ट्रेडिशनल इमोशंस है, इसको रिप्लेस करते हुए आजकल हम रैशनल ज़िंदगी जी रहे हैं। हमारा बिहेवियर भी बहुत ज़्यादा चेंज हो रही है क्योंकि हम ज़्यादा साइंटिफिक हो रहे हैं और साइंटिफिक थॉट प्रोसेस के द्वारा ही चलने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर Max Weber ने चार तरीके का Rationality की बात की थी: practical rationality, theoretical rationality, formal rationality and substantive rationality. Practical rationality है जो प्रैग्मेटिक एंड इगोइस्टिक इंटरेस्ट की बेसिस पे, थियोरेटिकल जो है वो है involves deduction, induction and causality की बेसिस पे, और फॉर्मल जो है वो हमारा इंस्ट्रूमेंटल रैशनल एक्शन जो है उसके हिसाब से, यानी कि हमारा एंड्स और मीन्स दोनों ही रैशनल होने चाहिए। और सब्सटेंटिव में हम देखते हैं वैल्यू रैशनल एक्शन, यानी कि यहाँ पर हमारा जो मीन्स है वो तो रैशनल है, लेकिन एंड्स जो है वो वैल्यू ड्रिवन होता है। इसी से हमारा आता है आगे रैशनलाइजेशन के बाद ही आता है हमारा Bureaucracy का कॉन्सेप्ट। Bureaucracy मेनली होता क्या है? Bureaucracy एक ऐसा सिस्टम है जहां पर रिटर्न या फिर ओरल रूल्स काम करते हैं। यहाँ पर जो भी चीज़ें हैं वो एक सिस्टमेटिक प्रोसीड्यूर से चलता है। Max Weber ने कहा था कि जो हमारा आइडियल Bureaucracy है, इस आइडियल Bureaucracy के वजह से हमारा सोसाइटी अच्छी तरीके से रेगुलेट होगा। यहाँ पर बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक है जिसके वजह से हमारा आइडियल Bureaucracy एस्टेब्लिश हो सकता है, जैसे labour division, clear established hierarchy, comprehensive rules regulation, impersonal relation. ये सारी चीज़ें हैं हमारा आइडियल Bureaucracy. यानी कि अगर कोई भी ब्यूरोक्रेटिक सोसाइटी होगा तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें होंगी ही होंगी। Max Weber ने कहा था कि ये जो आइडियल Bureaucracy है ये कहीं पर दिखाई नहीं देती है, लेकिन ये एक ऐसा मेंटल कॉन्स्ट्रक्ट है जिसके वजह से हम एक रियल वर्ल्ड क्रिएट कर सकेंगे, यानी कि एक ऐसा सिस्टम क्रिएट कर सकेंगे जो इस Bureaucracy को मानता हो। Max Weber ने Bureaucracy का सिक्स प्रिंसिपल्स दिए हैं। पहला है authority hierarchy, formal rules and regulation, division of labour, impersonality, career orientation, formal selection process. यानी कि अगर कोई भी एक Bureaucracy हो वहाँ पर ये सिक्स प्रिंसिपल मान्य होने चाहिए, तभी वो ब्यूरोक्रेटिक सोसाइटी होगी। यहाँ पर पहला जो है अथॉरिटी हायरार्की, यानी कि जो भी अथॉरिटी है वो हायरार्किकल बेसिस पे ही सिलेक्ट की जाएगी। फिर होगा फॉर्मल रूल्स एंड रेगुलेशन होंगे। फिर डिवीजन ऑफ लेबर होगा स्पेशलाइजेशन के बेसिस पे। यहाँ पर इम्पर्सनलिटी की भी बात की जाएगी, यानी कि कोई भी अपनी पर्सनल लाइफ को यहाँ पर इंटरफेयर नहीं करेगा। फिर करियर ओरिएंटेशन, यानी कि लोग करियर में अपने आप को ओरिएंटेड रखना चाहेंगे। और यहाँ पर फॉर्मल सिलेक्शन प्रोसेस होगा, यानी कि कोई भी बायसनेस नहीं होगा। यहाँ पर Bureaucracy और Rationality से जुड़ा हुआ एक और कॉन्सेप्ट है जो है iron cage of rationality. Max Weber ने Iron Cage of Rationality का कॉन्सेप्ट दिया था। उन्होंने कहा था कि ये जो हमारा आजकल का दुनिया है, अगर हम रैशनलाइजेशन ज़्यादा हो जाए तो हम एक आयरन केज में बंध जाएंगे, हम कुछ ऐसे मेंटल लॉज में बंध जाएंगे जिसके जिस जहाँ से हम बाहर नहीं निकल पाएंगे। इसी चीज़ को उन्होंने कहा था कि iron cage of rationality. Iron cage of rationality की वजह से लोग पोलराइज हो जाएंगे, एक तरीके का थॉट प्रोसेस उनका होगा और वो लोग एक फ्रोजन डार्कनेस में पहुंच जाएंगे। आशा करता हूं आज का जो ये क्लास Max Weber के ऊपर था ये आप लोगों को पसंद आया है। अगर क्लास पसंद आया है तो Like ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।